आप सभी दर्शुकों का स्वागत है इस नई वीडियो में जहां हम सीखते भी हैं और पैसे भी कमाते हैं आईए चल कर जाने आज HDFC बैंक के बारे में और इसके MDCEO आदेतेपुरी ने क्यों बेचा अपना हिस्सा जी हां हम यह सब बताएंगे आदेतेपुरी ने 95% of his stake has been sold पिछले हफ़ते Saturday को उन्होंने NSE में फाइलिंग की है कि उन्होंने अपने 95% हिस्से को बेच दिया है जानेंगे पूरी डीटेल और समझेंगे इसका impact क्या हो सकता है मंडे को और हम लोगों को क्या करना चाहिए अभी सबसे पहले HDFC बैंक के बारे में बात करें तो यह आपको personal banking देता है NRI banking provide करता है agriculture में support करता है और corporate banking का इसका एक speciality है तो आपकी जैसी need है आपको वैसा offer मिलेगा और आपको online bill pay का भी बहुत अच्छा सुईधा रहती है इनकी सबसे अच्छी बात यह है कि इन्होंने cards बहुत issue कियो है HDFC के credit card और debit card और जिन्होंने मंचट के साथ tie up करके काफी अच्छे offer retailers को मिलते हैं तो इस वज़े से इनकी sales भी increase होती है और customer को भी फायदा मिलता है तो दोनों का advantage है win-win situation है अब हम बात करते हैं आदित्य पूरी की जो एक managing director CEO है इस company के 1994 से अब उनके बात करते हैं उन्होंने किया क्या है उन्होंने अपने 95% shares को बेच डाला है जी हाँ total share है 74.2 lakhs जो उन्होंने बेचे है और जिनकी कीमत करीब-करीब 843 करोड की है जी हाँ इतनी बड़ी quantity में उन्होंने selling की है अब बदाते हैं detail इसके बार में अधित्य पूरी ने की जो annual salary है वो 18.92 करोड है और इसमें employee stock option included नहीं है जी हाँ तो बहुत अच्छी healthy salary लेते हैं अपने आपसे और ये 1994 में nuked थे HDFC bank के CEO और managing director और इनकी exit अभी 2020 में है इनका replacement अभी पूरी तरह approved नहीं हुआ है बढ़ हमारे पास गुप्त सुत्रों के साफ़ से तीन खबरे मिली हैं कि तीन main contender है दो उनके HDFC bank के और एक external तो सबसे पहले जो है शशीधर जगदीशन जो है वो HDFC bank के in-house member है जो की leading candidate है इस position के लिए October 2020 में दूसरे है काईजाद बरूचा ये भी HDFC bank के ही member है और ये भी एक second leading candidate है और एक external member है जी हाँ city group से सुनिल गर्ग ये भी एक leading candidate है इस particular race के लिए जो तीन अभी identify हुए है final decision इनकी exclusive board committee लेगी बट ये तीन leading candidate है जिनको वो select कर सकते हैं आगे future के लिए तो अब हम समझते हैं कि HDFC bank के जो managing director CEO जिन्होंने 1994 से इस bank को इतनी अच्छी तरह संवाला है वो एकदम अपने निकलने से पहले ही share क्यों बेचते रहे हैं क्या कुछ अंदर की ख़वर है आईए चलो समझते हैं इसको पहले समझ लीजे कि इनका banking system कैसे है ये simple NII पर काम करते हैं customer से जैसे आप और हम retail customer है उनसे fixed deposit के माध्यम से पैसा लेते हैं हमको कम दर्द मिलती है 6% for example और वो ही 10 या 12% पर corporate को loan दे देते हैं तो जो net profit इनका होता है जो net interest margin जो होता है अगर 12% पर दिया तो net 6% इनका interest जो margin होता है वो इनके पास रहता है जिसमें OPEX हटाने के बाद इनकी profitability आती है तो इनका basic simple model है कम दर्द पे लो retailer से और जादा दर पर इस पैसे को ब्याज पर चड़ा दो corporate को यह fixed deposit भी online करते हैं, online इनका काफी अच्छा banking है अब हम जरा समझेंगे इनका quarter one result जैसे आपको पहले ही पता है NIA increase हुआ है, profit भी increase हुआ है, इनके NPA केवल 1.3% है जो थोड़े से improve हुए है और इनकी other income कम है है और card usage जैसा expected था COVID के चलते हुए वो कम हुआ है, तो इसकी वज़े से यह growth इसकी थोड़ी जो है वो कम हो गई है इस quarter में और जिस तरह से dream run हुआ है इसका हो सकता है, आगे यह थोड़ा reduce capacity में work करें जैसे मैंने बताया, यह लोग बहुत अच्छी tie-up करते हैं, big basket के साथ हमेशा offer रहता है और आप various, actually, किसी भी activity से देखें, तो कही न कहीं से इनका कुछ न कुछ offer मिलेगा यह मिलेगा 5% off और 7% off, ऐसा इनका offer रहता है तो यह सारी की सारी banking पर रोइल करते हैं, mobile banking है, cashless, cardless cash है, whatsapp banking है और private banking की जो है, वो सबसे अच्छी banking मुझे लगती है जैसा अगर आप premium customer है, तो आपको bank जाने की जूरत नहीं है, bank आपके पास आएगा आपसे deposit ले लेगा घर पर ही, आपको cash withdraw करना, आपको cash withdraw करेगा दोस्तों, अगर video information अच्छी लगी, तो like जरूर कीज़ेगा अब हम जर इसका technical level पर समझते हैं, इस value से क्या फरक पड़ रहा है company के stock पे, अब सबसे पहले हम अपने दर्शोगा का स्वागत कर ले, मैं आपके प्यार से बहुत आभारी हूँ, अगर आप पहली बार आएं channel पर, तो please channel को subscribe किजे और आपका कोई भी feedback होगा, तो वीडियो को like कीजे, या फिर comment box में डालिए अगर कोई suggestion है आपका, यहाँ पर हम आपको motivational वीडियो के साथ में latest stock based information भी देते हैं और इसके साथ में आपको education वीडियो भी provide करते हैं, तो आपको जो सी जरूत हो, उसके हिसाब से हम आपको help करने के लिए त्यार है यहाँ पर हमारा objective है, learn करना और साथ-साथ में earn भी करना अब जड़ा एक बार देखें, कल Nifty और Bank Nifty ने क्या कारोबार किया और आपको हम समझाएं यह हमारी concern कहाँ पर है अगर आप Nifty का कारोबार देखें, तो Nifty ने flat बंद हुआ almost 20 point पे, पर वहीं पे banking sector थोड़ा नरम था यह ख़बर आपको समझनी है, कि banking sector 1.83% बंद हुआ है करीब 421 point के level पर और इसमें कहीं भी भी पिछले high को नहीं इवन तोड़ने की कोशिश किया है, forget about going to green अब इसमें सबसे ज़्यादा problem की बात क्या है, कि HDFC bank, one of the best bank समझाता था इसकी dream run चली थी अगर आप बात करें, इसका 500 रुपे से लेकर इसका dream run जो हुआ है, वो 1250-1260 तक का हुआ है उसके बाद एक बाद फिर सो थोड़ा high बनाया, पर COVID के चलते हुए उसकी एकदम दिक्कत आने लगी सब market problem हुआ, 742 पे वो बिका, और उसके बाद में आप देखे, इसने एकदम बहुत तेजी से रफ्तार पकड़ी है और अच्छा उपर गया है ये expectation में है कि quarter result अच्छा जा रहा है, पर अगर हम अब कर क्या सकते हैं, अगर आपके पास share है तो आप क्या कर सकते हैं और अगर आपके पास share नहीं है तो आपको क्या करना चाहिए हम बताते हैं आपको, ये देखिए, इसका आपको दो लेवल याद रखने है, 1093 जिहां 1093 और दूसरा लेवल 1023, ये दो लेवल आप धियान रखिएगा, आपने चार्ट पर मार करके रखिए, जब हम final conclusion बताए 957 अधर लेवल है, जो 38% लेवल है, अब अगर हम डेली चार्ट पर देखें, तो डेली चार्ट पर इन्होंने अपना upward rising channel बनाया है, और अभी channel के बिलकुल mid point में या उससे थोड़ा नीचे है बलकि, वहीं पर अगर हम इसका bullionger band भी देखें, तो bullionger band के basis पर भी ये आ रहा है अभी median के तरफ और अगर इसको upward journey continue करनी है, तो इसके उपर रहके थोड़ा फिर से upward journey continue करेगा, पर हमारी आशंका कि इस news से कल market में थोड़ा बजार नरम रहेगा HTFC bank का, और हो सकता है ये 10.80, यहां 1080 के आसपास trade करे, आप बताईएगा, आपको क्या लगता है इस समझना है, इसने जून एक से super trend ने इसको upward moment दिखाया है, जी हां, और अभी तक कोई upward moment का break नहीं हुआ है, अगर वो 10.40 को break करता है, तब ही उसका downward moment शुरू होगा super trend के साब से, वहीं पर अगर आप इसको moving average के देखे, जो slow indicator होता है, वो उसने करीब करीब जून 3 या 4 से upward trend शुरू कर किया था, और अभी तक upward trend continue कर रहा है, पर यहां पर थोड़ा ये movement थोड़ा कम हो जा रहा है, तो इससे आपको momentum का पतल लग जाता है, कि क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, अगर आप 15 मिर का chart देखें, तो पहले इसको analysis करते हैं, जैसा bank ने काम किया, वैसे इसने कि पर बाद में थोड़ा सा share में थोड़ी जान आई, और इसने pretty much काफी lost ground को cover किया, पर वहीं अगर आप पिछले, जबसे इन्होंने share shell शुरू किया था 21 तारीक से, तो आप समझे यहां पर, यहां पर supply आई है, 11,058 पर्ण की supply शुरू हुई है, वो नीचे लेके गई उसको 11,039, sorry, 1,057 पर, the selling started on that day, and it closed at 1,139, next day selling continue, and it closes around 1126, after that selling again continue, but then little bit improvement, और उसके बाद में, Friday को जैसे market था, उसी के साबसे उसने continue किया, इनकी selling जो हुई है, stocks की, वो 21 से 24 तक बताई गई है, NSC की filing में, तो आपको अगर कुछ information देखने हैं, तो NSC की website पर जाकर देख सकते हैं, पर हमारी उमीद, कि अब यहां पर, इसके उपर जाना थोड़ा cut in होगा, 11,40, इसका अभी short term के लिए हो सकता है, कोई resistance की तरह से काम करें, अब हम आपक पूरी जी जाएंगे October में, और पता नहीं कौन आएगा, उनकी command, उनकी style, उनका operating system, कैसे होगा, तो इस वज़े से हो सकता है, थोड़ा knee-jerkly action हो, मंडे को, उनके 95% stake sell करने के बाद में, क्योंकि एक साथ उनने बहुत बड़ी 95% sell किया है, तो कुछ तो शाद हो सकता है, मह 1000-110 के आसपास, और दूसरी quantity, 940-930 के आसपास, जी हां, अगर कोई बातनी second quantity नहीं आती है, फिर भी आपके लिए अच्छा है, आपका profitable रहेगा, और अगर आती है, तो आपका average कम हो जाएगा, हम हमेशा staggered manner में advise करते हैं, खरीदने की, अब अगर इसके target की बात की जाए, कि इसका target कितना होना चाहिए, तो हम बात करेंगे target की, please consult your financial advisor before investing and trading, अगर हम target की बात करें, आपको 2 target देंगे, एक short term का, अगर आप short term trading करना चाहरे हैं, 3-6 मेने के time zone पे, तो जो short term का target हम बता रहे हैं, वो बता रहे हैं, करीब करीब 13,000 का, जी हां, sorry, 1300 का, अगर आप short term के देख रहे हैं, तो इसको हम 2 साल के लिए करीब करीब 5,000 का target बता रहे हैं, जी हां, 2 साल में ये 2,000 से 2,000 से 2,000 के बीच में trade करना चाहिए, तो जैसा आपको लगे, आप अपने हिसाब से सोचिए, और इसको अपने हिसाब से stock में position बनाएए, पर comment में जूरू बताइएग आपको क्या लग रहा है इस information से, क्या Monday को market इसकी वज़े से negative खुलेगा, क्या होगा, आप बताइएगा हमें information देगा, thank you, bye